गुरु के राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। ये अभी वर्तमान में मीन राशि में चल रहे हैं और मीन राशि में अस्त होते हुए ही ये मेष राशि में प्रवेश कर रहे हैं। 22 अप्रैल को ये मेष राशि के अंदर आ रहे हैं। 22 अप्रैल को मेष राशि में आने पर मेष राशि वालों के लिए क्या फ़ायदा होगा और क्या उनको सावधानियाँ रखनी है, विस्तार से चर्चा करेंगे। गुरु मेष राशि वालों के भाग्य स्थान के कारक होते हैं और ये इनके लग्न के अंदर आ रहे हैं, तो श्रेष्ठ परिणाम ये यहाँ पे आके गुरु देंगे। एक तरह से अपन कह सकते हैं कि किस्मत का दरवाज़ा ये खोलेंगे। यहाँ पे पहले से ही राहु देव विराजमान रहेंगे और गुरु के यहाँ आने के कारण थोड़ी सी प्रॉब्लम मेष राशि वालों को स्टार्टिंग में जून तक रहेगी, उसके बाद स्थिति धीरे धीरे अच्छी होती हुई चले जाएंगे। तो ये महापरिवर्तन कुंडली के अंदर और आकाशीय ग्रह मंडल में हो रहा है। तो मेष राशि वाले जातक, जितने भी जातक हैं मेष राशि वाले, स्त्री पुरुष जो भी, उनके गुरु बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रह कहलाते हैं उनकी कुंडली के अंदर। और एक साल तक ये यहाँ रहेंगे, करीब करीब तेरह महीने तक, एक मई 2024 तक ये यहीं पे डेरा डाले रहेंगे। बारह साल के बाद गुरु यहाँ पे आ रहे हैं और बहुत बड़ा परिवर्तन मेष राशि वालों के जीवन में आने वाला है। आने वाले एक साल के अंदर इनका धन, संतान, शिक्षा, नौकरी, मान सम्मान, संपत्ति, विवाह, इन सभी मामलों में क्या परिवर्तन आएगा विस्तार से चर्चा करते हैं। पूरा राशिफल चंद्र राशि के आधार पर है। अगर आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा मेष राशि में है तो ये वीडियो आपके लिए 90 से लेके 95% तक सही जाएगा गोचरीय स्थिति के हिसाब से। कुंडली में गुरु की स्थिति अगर आपकी अच्छी है तो ये परिणाम शत प्रतिशत आपको मिलेंगे। तो भाई आइए शुरू करते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक लोगों में शेयर कीजिए। 22 अप्रैल को ये अपनी राशि परिवर्तन करके मेष के अंदर प्रवेश कर रहे हैं, जो कि आपके कुंडली का फर्स्ट हाउस है। फर्स्ट हाउस यानी कि लग्न में ये आ रहे हैं और लग्न में ये गुरु आके श्रेष्ठ परिणाम आपको प्रदान करेंगे। श्रेष्ठ परिणाम प्रदान करने का सबसे बड़ा कारण ये है कि ये अपने मित्र की राशि में आ रहे हैं। गुरु का मित्र मंगल होता है और मेष राशि मंगल प्रधान राशि है, इसीलिए यहाँ आकर के गुरु संतान, शिक्षा, विवाह, नौकरी, धन सभी की स्थितियों में सुधार लेके आएंगे। साथ ही आपके बुद्धि का स्तर भी बढ़ाएंगे, जिससे आपकी निर्णय क्षमता सही होएगी और सही दिशा में आपकी बुद्धि चलेगी। जिन लोगों के विवाह से संबंधित जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो प्रॉब्लम भी सॉल्व करके ये गुरुदेव यहाँ से निकलेंगे। कुल मिला के वैवाहिक जीवन को सुख में करके निकलेंगे। तो गुरु यहाँ पे आके फर्स्ट हाउस में आके अपने मित्र के घर में आके आपके व्यक्तित्व में निखार लाएगा, आपके बुद्धिमत्ता का स्तर बढ़ेगा, तर्क शक्ति आपकी बढ़ेगी और आप में इतनी ज्ञान शक्ति आएगी कि आप हर कंपटीशन को फाइट कर पाएंगे। शिक्षा में आपका प्रदर्शन बेहतर रहेगा।
जो भी आपकी प्रॉब्लम पिछले करीबन एक साल से चली आ रही है, पाँच छः साल करीबन, वैसे तो तीन साल से परेशान है मेष राशि वाले, तो जो प्रॉब्लम आपके पाँच छः महीने से काफ़ी कुछ है वो उसमें सुधार आएगा। फर्स्ट हाउस में गुरु आके आपके मान सम्मान को बढ़ाएगा। जो भी क्रियाकलाप आप में आप भाग लेंगे या जो भी आपका रोजगार है, क्रियाकलाप है, उससे आपको मान सम्मान, पद और प्रतिष्ठा प्राप्त होती हुई दिख रही है। इस समय आपका ईश्वर में भी ध्यान लगेगा, आध्यात्म की ओर आपका झुकाव देखा जा सकता है। सामाजिक कार्यों में भी आप भाग लेंगे और आपके घर में मंगल कार्य होते हुए देखे जा रहे हैं। मंगल कार्य जो भी होते हैं, विवाह हो, सगाई हो, नामकरण हो, गृह प्रवेश हो, इस तरह के शुभ कार्य एक वर्ष के भीतर अवश्य ही होंगे, आप लिख के रख लीजिए। धार्मिक कार्य हो रहे हैं, सामाजिक कार्य हो रहे हैं और मांगलिक कार्य, तीनों ही कार्यों की भूमिका मेष राशि वालों के लिए बन रही है एक मई 2024 के मध्य मध्य। गुरु आ रहे हैं 22 अप्रैल 2023 को और 1 मई 2024 तक यहीं रहेंगे। इस बीच इन सब कार्यों की भूमिका आपके बनेगी और ये कार्य आपके हाथों से ही संपन्न होंगे। गुरु फर्स्ट हाउस में आके उसकी पांचवी दृष्टि फिफ्थ हाउस से पड़ रही है। फिफ्थ हाउस किसका है? फिफ्थ हाउस हमारे संतान का है, शिक्षा का है, हमारे प्रेम प्यार का है, हमारे बुद्धिमत्ता का है, हमारे विवेक का है। तो इन्हीं सभी चीज़ों में वृद्धि आपके होती हुई दिख रही है। जो लोग संतान प्राप्ति करने के लिए इच्छुक थे या संतान की चाह रख रहे थे, उनको इस गोचर के अंदर इन तेरह महीने में संतान की प्राप्ति अवश्य हो जाएगी अगर वो प्रयास करते हैं तो। और वो दंपति जिनके काफ़ी समय से संतान नहीं है और जो संतान की इच्छा रख रहे थे और उनको ऐसा लग रहा था कि उनके संतान नहीं होगी, वो लोग भी इस गोचर में अगर संतान प्राप्ति के लिए प्रयास करते हैं तो उनके भी संतान हो होएगी। श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति गुरु आपके देके जाएंगे। तो कुल मिला के घर में किलकारियाँ गूंजने का समय आ चुका है। अब बात करते हैं विवाह योग्य युवक युवतियों की। तो विवाह योग्य युवक युवतियाँ जितनी भी हैं उनके विवाह की अगर बात नहीं बन पा रही थी, रिश्ते आते थे परंतु बात नहीं बनती थी, या कुछ ना कुछ रुकावट परेशानी विवाह में चल रही थी, वो सारी परेशानियां इस गोचर में दूर हो जाएगी और मांगलिक विवाह होता हुआ देखा जाएगा। तो विवाह, गुरु जो विवाह के कारक हैं वो विवाह आपका अवश्य इस गोचर में कर देंगे। बहुत से लोग पूछते हैं कि विवाह कब होएगा, कब होएगा, तो मेष राशि वाले जातकों का विवाह इस गोचर में होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं जो उन लोगों की जो दाम्पत्य जीवन के अंदर है, यानी कि जो लोग पहले से ही शादी विवाह कर चुके हैं। तो जो लोग शादीशुदा हैं उनका दाम्पत्य जीवन इस समय सुख में रहेगा। जो परेशानी आपको दो सालों से चल रही थी, जो आपके ऊपर लाछन लगाए जा रहे थे, जो आपके तनाव चल रहा था, टेंशन चल रही थी, लड़ाई झगड़े हो रहे थे, उन सबसे निजात इस गोचर में मिल जाएगी। वैवाहिक संबंध मधुर होंगे, वैवाहिक जीवन सुख में होएगा, संबंध मधुरता के साथ साथ प्रगाढ़ भी होंगे और एक दूसरे में आकर्षण भी बढ़ेगा। तो जो लोग विवाहित हैं, जिनका मामला तलाक तक पहुंच चुका था, वो मामला भी वापस सुख में वैवाहिक जीवन में बदलता हुआ दिखाई देगा।
कुल मिला के विवाह के हिसाब से ये गोचर श्रेष्ठ फलदायी साबित होगा मेष राशि वालों के लिए। और संतान जिनको प्राप्त करनी है वो भी इस गोचर का लाभ उठा सकते हैं। फर्स्ट हाउस में इस में ये आने से, गुरु के आने से आपकी बुद्धि में भी प्रखरता आएगी। और उन अब बात करते हैं उन लोगों की जो नौकरी की तलाश में थे या जो शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। तो शिक्षा प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों के लिए एक वर्ष बहुत ही शानदार व्यतीत होगा। ये जो ये जो तेरह महीने आ रहे हैं, बाईस अप्रैल से लेके एक मई 2024 तक का, इस समय इनकी परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रहेगी और बहुत ही अच्छे अंकों से ये अपनी परीक्षा पास करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जो भी इनके डाउट हैं शिक्षा से संबंधित, पढ़ाई लिखाई से संबंधित, वो सारे दूर होंगे। साथ ही पढ़ाई में आ रही रुकावटें और परेशानी भी दूर होके पढ़ाई का मार्ग खुलेगा। विद्यार्थियों के लिए ये श्रेष्ठ फलदायी साबित होगा गोचर। और जो लोग हायर एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं उनके हायर एजुकेशन का रास्ता भी साफ होएगा। विदेश पढ़ने जाना चाहते हैं, उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, सभी कुछ इस गोचर में संभव हो जाएगा। एडमिशन अच्छी जगह आपका हो सकता है क्योंकि गुरु हायर एजुकेशन के भी कारक हैं और वो शिक्षा के भी कारक हैं। जो उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों के प्रतिशत, प्रतिशत देखें सफलता का तो काफ़ी हाई जाता है। कुल मिला के ये गोचर संतान से आपको सुखी रखेगा, संतान का सुख आपको देगा, संतान के माध्यम से आपको सुख प्राप्त होएगा। जिन लोगों के पहले से संतान है उनकी सेकंड जो संतान है उनसे संबंधित उनको खुशी मिलेगी या सेकंड संतान की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। गुरु लग्न में आके इसकी दृष्टि सेवेंथ पे पड़ेगी तो पार्टनरशिप, सेवेंथ भाव है हमारे पार्टनरशिप का, हमारे प्यार का, हमारे लिक्विड करेंसी का, तो इन्हीं सभी चीज़ों में ये वृद्धि करेंगे और फर्स्ट हाउस में आके इन सब चीज़ों को सुधारेंगे। अब इसकी जो अगली जो दृष्टि होती है, गुरु की तीन दृष्टियाँ होती है। फर्स्ट, फर्स्ट में तो जहाँ बैठते हैं लग्न में, वहाँ उस भाव को भी ये सुदृढ़ करते ही हैं। फिफ्थ दृष्टि जो शिक्षा संतान पे है, सेवेंथ दृष्टि जो पार्टनरशिप और विवाह पे है, और आखिरी जो दृष्टि है वो नाइन्थ दृष्टि। नाइन्थ दृष्टि भाग्य स्थान पे पड़ रही है, तो भाग्य का घर है ये, पिता का घर है और धर्म का घर है। इन तीनों ही चीज़ों को ये यहाँ पे नाइन्थ दृष्टि से देख करके सुधारेंगे। नाइन्थ की दृष्टि पड़ने, नाइन्थ पर दृष्टि पड़ने से धार्मिक यात्राएं आपकी होगी। कंफर्म है, आप किसी न किसी धार्मिक स्थान की यात्रा करते हुए इस समय देखे जाएंगे। मंदिर, बड़े बड़े मंदिर हैं, उनमें आप जाएंगे और धार्मिक रूप से कार्य भी करेंगे, धार्मिक कार्य होंगे, धार्मिक यात्रा होंगे। पिता आपके अगर ज़्यादा उम्र के हैं तो उनके स्वास्थ्य में सुधार दिखेगा। पिता से आपके संबंध सुधरते हुए दिख रहे हैं। कुल मिला के पिता से आपको लाभ प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। भाग्य का साथ आपको 10 जून के बाद ज़्यादा अच्छी तरह से मिलना शुरू होएगा।
भाग्य की जो भी रुकावटें थी वो सब दूर होकर प्रमोशन का मार्ग भी ये आपके लिए खोल देगा। दुख के दिन अब ये समझ लीजिए, अब दुख के दिन अब धीरे धीरे कम होंगे और सुख के दिन आपके आने शुरू हो जाएंगे। शुरू में ये 22 अप्रैल से लेके 10 जून तक थोड़ा सा मध्यम फल देगा, उसके बाद ये श्रेष्ठ फलदायी हो जाएगा। इस समय आपको डिप्रेशन से निकालने में ये सहायता देगा। पिछले साल जो आपको डिप्रेशन था, तनाव था, परेशानी थी, अपमान था, आपके ऊपर शक किया जा रहा था, डाउट किया जा रहा था, वो सारी प्रॉब्लम से दूर करके गुरु महाराज आपके जीवन में सुधार लाएंगे। और गुरु का जो ये सुधार होगा ये आपके जीवन की दिशा और दशा दोनों को बदलेगा और श्रेष्ठ परिणाम आपके लिए लेके आ रहा है। कर्ज भी है तो कर्ज भी ये उतार देगा। दाम्पत्य जीवन का कलेश भी दूर करेगा। और अगर आप नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन करने की काफ़ी समय से सोच रहे थे, निर्णय नहीं ले पा रहे थे, तो नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन और श्रेष्ठ परिवर्तन होने का भी योग दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं उपाय की। गुरु और राहु का जो योग स्टार्टिंग में चल रहा है, जिसमें कि गुरु राहु के संग रह के थोड़े से अपने परिणाम जितने उनको देने चाहिए थे वो उतने दे नहीं पाएंगे, उसमें कुछ ना कुछ कमी अवश्य ला देंगे। तो इस कारण से हमको गुरु को मजबूत करने के लिए कुछ ना कुछ उपाय अवश्य करने हैं पूरे साल। सबसे बढ़िया उपाय ये है, मैं चार या पांच उपाय की चर्चा करूंगी, उसमें से आप कोई भी एक उपाय कर सकते हैं। केसर का तिलक प्रतिदिन अपने मस्तक पे लगाएं। दूसरा, हल्दी का तिलक आप, आप लगा सकते हैं। पानी में हल्दी डाल करके स्नान कर सकते हैं, इससे भी आपका गुरु ग्रह मजबूत होएगा। हाथ में पीला धागा पहन सकते हैं, पीतल का कड़ा पहन सकते हैं और सोने का हो तो आप सोने का भी पहन सकते हैं। सोने की अंगूठी धारण कर सकते हैं। अधिक से अधिक सोना धारण करने से भी गुरु ग्रह मजबूत होता है। इस गोचर काल में सोने का खरीदारी तो करनी चाहिए, परंतु सोन, अपने सोने को बेचना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। सोने को बेचने से गुरु ग्रह खराब होएगा। गुरु ग्रह को और अधिक श्रेष्ठ परिणाम लेने के लिए गुरु ग्रह से हमको प्रतिदिन मंदिर जाना चाहिए। मंदिर के दर्शन के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। मंदिर की सफाई करना चाहिए। मंदिर में मतलब मंदिर का दर्शन करना, मंदिर की ओर जाना, ये सब गुरु ग्रह को अनुकूल करते हैं। केले का पूजन करना, गाय की सेवा करना गुरु ग्रह को मजबूत करने के आसान से उपाय हैं। इन आसान से उपायों को कर कर आप अपने जीवन को और ज़्यादा बेहतर श्रेष्ठ फलदायी बना सकते हैं और गुरु का लाभ उठा सकते हैं। गुरु का ये राशि परिवर्तन आपके लिए श्रेष्ठ परिणाम लाए। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आयु आरोग्य ऐश्वर्य की आपकी वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।